हेलो स्टुडेंट्स वेलकम इन माई यूट्यूब चैनल जूलोजी क्लासेज प्रिविस वीडियो में हमने पढ़ा था सुपर क्लास टेट्रोपोडा की एक क्लास एमफीबिया आज हम पढ़ने जा रहे हैं क्लास रेप्टिलिया या वर्ग सरीसर्प वर्ग सरीसर्प की बात करें तो रेप्टिलिया वर्ड का मीन होता है creeping vertebrates अर्थार्थ ऐसे जन्तु जो रेंग कर चलते हैं वो reptilia वर्ग में सम्मिलित किये जाते हैं बात करते हैं सरीसर्फ वर्ग के कुछ key points की तो reptiles have about 6000 living species सरीसर्फ पोम में लगबग 6000 जिवित जन्तु जातिया देखने को मिलती है another key points की बात करें तो they evolved during permian इनका origin की बात करें तो ये पर्मियन काल्व में evolved या इस्तापित हुए थे and spread widely during मीजोजोग एरा और मीजोग कल्प के दोरान ये विश्तरत रूप से फेल गए थे इसी के लिए basis पे हम मीजोजोग एरा को reptiles का golden एरा कहते हैं या sun कल्प कहते हैं बात करते हैं इनके general या common names की generally called creeping vertebrates सामने थे इन्हें रेंगने वाले vertebrates animal का जाता है या रेंगने वाले कसेरू की जन्तों में इनको समलित किया जाता है आज का हमारा वीडियो बेस रहेगा class reptilia के general characters सब सबेले बात करते हैं habitat habitat की तो ये सबी परकार के habitat ये आवास में देखने को मिलते हैं कुछ exception को छोड़ कर जैसे except very cold regions कुछ थंडे परदेसों को या बहुत अधिक थंडे परदेसों में ये अनुपस्तित हो सकते हैं बाकि widely ये पूरे world की सबी habitat में लगबग पाये जाते हैं सर्व की जन्तू सरी सर्पों को माना जाता है क्यों क्योंकि इससे previous class में हमने देखा था वर्ग MPB या उबेचरों में जन्तू थल और नब दोनों में पाये जाते थे अर्थार इस्तल और जल दोनों परकार के आवास में जन्तू पाये जाते थे लेकिन यहां पूर्ण तया इस्तल पर जन्तू देखने को मिलते हैं इसलिए रेप्टाइल्स को first truly terrestrial vertebrates भी कहा जाता है बात करते हैं इनकी बोड़ी की तो बोड़ी चार भागों में स्पस्ट रूप से डिवाइड रहती है जिनमें हेड या सीर नेक, ग्रीवा या गर्दन ट्रंक, धर्ड और टेल या पूँच में बटी होती है two paired jointed appendages और limbs are found दो जोड़ी पाद उपस्तित रहते हैं और जनरली पाद pentadictile होते हैं exception के तोर पे कुछ जन्तों में four limb tetradictile हो सकती है और hind limb pentadictile होती है बात करते हैं इसकी इनकी तो इनकी तउचा शुष्क होती है, dry, rough या खुर्दरी होती है और horny या काटे नूमा होती है अर्थार विबिन परकार के epidermal scales इनमें उपस्तित होते हैं जिनकी वज़े से तउचा खुर्दरी, शुष्क और काटे नूमा होती है क्योंकि इनमें किसी परकार की कोई mucos gland नहीं पाई जाती अर्थार स्लेश्मिक ग्रंतिया इनमें अनुपस्तित होती है और स्लेश्मिक ग्रंतिया अनुपस्तित होने के कारण इनकी तउचा खुर्दरी या चिमड के समान काटे नूमा होती है बात करते हैं इनके एक जो स्केल्टन की या बाहिये कंकाल की तो बाहिये कंकाल एपिडर्मल स्केल्स अर्थार्थ एपिडर्मिस के सलकों द्वारा बना होता है प्लेट्स या पटिकों के द्वारा बना होता है सिल्ट्स या छत्रकों के द्वारा और इस्क्यूट्स या प्रसलकों के द्वारा इनका बाहिये कंकाल बना होता है अर्थार्थ बाहिये कंकाल इस्क्यूट्स, सिल्ड्स, प्लैट्स और एपिडर्मल स्केल्स के द्वारा बना होता है इनके बाहिएक अंकाल में एक विशेस प्रकार की परकिरिया देखने को मिलती है ये students आपके लिए बहती महत्पूर्ण points है इसे आप दियान रखिएगा molting process reptiles का characteristic feature है अर्थार निर्मोचन की परकिरिया इनमें देखने को मिलती है निर्मोचन क्या होता है तो निर्मोचन एक जो skeleton की जो पर्त या layer होती है ये समय समय पे उतार दी जाती है जिसे निर्मोचन केते हैं आपने generally देखा होगा snacks में molting का process पाय जाता है जिसके द्वारा सर्प की जो उपरी epidermal scales की पर्त होती है वो समय समय पे या एक सीजन दूसरे सीजन उतार दी जाती है जिससे समयने ते आप सर्प की केचुली केते हैं तो केचुली का उतारना या epidermal scales की पर्त का उतारना ही निर्मोचन या molting के लाता है नेक्स्ट बात करते हैं इनमें पाईजान वाले पाच्चन तंतर की या digestive system की तो digestive system well developed होता है अर्तार सूविक्सित होता है जिनमें digestive glands भी उपस्तित होती है बात करते हैं इनमें पाईजान वाले teeth की तो सभी reptiles में teeth उपस्तित होते हैं और teeth दोनों जबडों में उपस्तित होते हैं अर्थार अपर जो और लोवर जो दोनों में teeth उपस्तित होते हैं कुछ एसे reptiles भी होते हैं जिनमें exception या अप्वाद सवरूप epidermal teeth देखने को मिलते हैं या आप कह सकतो हो उनमें beak देखने को मिलती है या चोंस देखने को मिलती है जो की epidermal teeth की बनी होती है जैसे turtles अर्थार turtles में teeth absent होती है teeth are absent in turtles अर्थार तवास्तिक प्रकार के दाथ कच्छूओं में अनुपस्तित होते हैं elementary canal opens into cloaca, अहार नाल की बात करे तो अहार नाल में मुख उपस्तित होता है लेकिन एनस पोर absent होता है इसके कारण elementary canal की closing एनस में ना होकर cloaca या अवसकर में होती है और cloaca या अवसकर ही urinogenital का last aperture है इनके लावा बात करते हैं इनमें पाइजान वाले circulatory system की या परिशन चन्तंत्र की तो परिशन चन्तंत्र इनमें विक्सित परकार का होता है जो की अपन देखे सभी कसरुकियों में तो विक्सित परकार का इनमें भी देखने को मिलता है लेकिन यहां circulatory system की एक विशेष्ता होती है कि इनमें पाएजान वाला heart 3 chamber होता है लेकिन त्री कक्षिये हर्दे होने के साथ इनमें दो आलिंद और एक निले पाए जाता है लेकिन निले में एक पट उपस्तित होता है जिसके कारण निले आभासी रूप से दो भागों में बटावा परतित होता है इसलिए ऐसा लगता है कि यह अपून रूप से 4 कक्षों में बटावा है हलंकि यह 3 कक्षों में बटावा रहता है और कहीं निले में प्योर और इंप्योर ब्लड जिसे हम oxygenated और deoxygenated ब्लड केते हैं mix up होता है अर्थार 3 chambered heart होता है मतलब 3 कक्षी अर्दे होता है लेकिन निले के अपून विवाजन के कारण आबासी रूप से यह 4 कक्षों में बटावा प्रतीत होता है RBCs और Oval RBCs की बात करें तो Oval यह अंडाकार होती है बाई-कॉनवेक शेप की होती है या आप कहसकते हैं nucleated होती है या Kendra क्यूक्त होती है बात करते हैं अन्य सरीसर्पों के characters की तो reptiles आज पोई-कलो-thermal सरीसर्प ए समतापी प्रकार के जन्तू होते हैं अर्थार इनकी बोडी का temperature वाताउन के temperature पर depend करता है अर्थार बोडी का temperature बाहर के वाताउन के temperature के अनुसार बदलता रहता है या वेरी करता रहता है respiration by lungs suction की बात करें तो इनमें suction पूर्णेत्या फेफलो के दोरा होता है या आप कहे सकतो pulmonary respirations पाए जाता है pulmonary मतलब पूर्ण ते terrestrial animal है और terrestrial animal होने के कारण इनमें पूर्ण ते फुपुसी सवसन देखने को मिलता है बात करते हैं excretion की या उत्सरजन की उत्सरजन के लिए उच्च प्रकार की विक्षित किड्निया पाई जाती है जिसे हम metanephric kidney या पस्च वरका कहते हैं उनके द्वारा इनमें उत्सरजन होता है मुख्य उत्सरजी पदात की बात करें तो यूरिक अमल इनमें सादान ते उत्सरजी पदात होता है यूरिनीरी ब्लेडर की बात करें तो यूरिनीरी ब्लेडर इस प्रजेंट बट एप्सेंड इन स्नेक्स हम बात करते हैं रेटेल्स जन्तों की तो इनमें यूरिनीरी ब्लेडर सामनेते उपस्तित होता है लेकिन सर्पों में अक्वाद सवरूप यूरिनिरी ब्लेडर या मुत्राश ये अनुपस्तित होता है बात करता हैं इनके सेंस और्गन्स की तो इनमें एक विशेश प्रकार की सेंस और्गन्स उपस्तित होता है जैसे जेकपसंस ओर्गन इस प्रजेंड इंदा रूप बकल के विटी मुख गुआ की छत पर एक विशेश प्रकार के समवेदी अंग उपस्तित होते हैं जिने हम जेकपसंस ओर्गन केते हैं क्यों क्योंकि इन अंगों की खोज जेकपसंस नामग विज्यानिक ने की थी अते इनका नाम जेकपसंस अंग रखा गया है ये मुख्यते सैंस ओर्गन की तरह कारे करते हैं नरो सिस्टम की बात करें तो नरो सिस्टम इनका वोल दवलब्ट होता है अगर comparative account की बात करें तो MPPN से अधिक विक्सित प्रकार का तंत्रिका तंत्र इनमें देखने को मिलता है बात करते हैं इनमें पाई जनवाली कपाल तंत्रिकाओं की तो इनमें 12 जोड़ी कपाल तंत्रिकाओं देखने को मिलती है अपवास रूप इनकी संक्या वेरी हो सकती है लेकिन साधानों ते इनमें 12 जोड़ी कपाल तंत्रिकाओं ही देखने को मिलती है इनके अलावा sexes are separate link इनके प्रतक प्रतक होते हैं अर्थार नर्वे मादा जन्तू अलग अलग होते हैं आप यह कह सकते हैं कि यह एक लिंगी जन्तू होते हैं इनके अलावा नर्व में निश्यचन के लिए एक विशेस अंग पाये जाता है जिसे मेहतुनां या कोपिलेट्री औरगन कहते हैं जो कि मेधुन्पकिरिया में सायक होता है जिसे द्वारा गेमिट्स रिलीज भॉड़ी के भीत्र की जाता है अर्थार फटिलाइजिशन की बात करें इनमें आंत्रिक परकार का होता है क्योंकि इनमें कोपिलेट्री औरगन उपस्तित होता है में तुनांग उपस्तित होता है जिनकी साहिता से अपने नर्व युगमक मादा के शरीर में विश्चित कर देता है इस प्रकार इन में पाई-जयन वोड़ा और वो VVP भी होती है अंड जराई उस्ता भी देखना को मिलती है अर्थाग अंडो से सिसू भी उत्पन होते हैं development की बात करें तो इनमें development direct प्रकार का होता है अर्थार परिवर्धन प्रत्यक्स प्रकार का होता है जिनमें किसी भी प्रकार की कोई लार्वा वस्ता नहीं पाई जाती है इनके लबा एक vicious note की बात करें तो embryos come to have the covering of four types of membranes इनकी ब्रुणिया वस्ता में चार विशेश प्रकार की ब्रुणिये जिलिया उपस्तित होती है जिनने हम embryonic membranes केते हैं जिनके नाम निम्न प्रकार है योकसेक, कोरियोन, एम्नियोन और एलेंटोईस यह चार महत्वण भुरुणिये जिलिया हैं जो इनके embryo के development में सायब होती है और यह एक coded animals के साथ साथ, mammals का diagnostic characters है तो यह आपको ध्यान होना चाहिए हम बात करते हैं रेप्टाइस जनतों के कुछ common examples की तो इनमें lizards, crocodiles, tortoise, और snacks को समलित करते हैं तो students यह थे class reptilia के कुछ key points के साथ general characters I hope आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको यह मेरा वीडियो पसंद आया है तो आप इसे अधिक से अधिक like, share और subscribe करें और मेरे YouTube channel जिलोजी Classes को अधिक से अधिक promote करें Thanks, thanks a lot